आज हम डेर सारी सब्जयों का इस्तिमाल करके बहुती स्वादिश्ट और पॉष्टिक सूप बना करके तियार करेंगे। जिसके पीने से आपका पेट भी भर जाएगा, इसी के साथ साथ स्वास्त के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा। तो नमस्कार, पापा ममी किचेन में आप सभी का स्वागत है। इसके लिए यहां पर हमने एक पैन लिया है, पैन में सबसे पहले दो टेबली स्पून जितना बटर डाल देते हैं। इसकी जगह पर आप गी डाल सकते हैं या तेल भी डाल सकते हैं। बटर आप अपने पसंद के हिसाब से कम ज्यादा भी डाल सकते हैं। और गैस कोम चालू कर देते हैं। अभी बटर हमारा पिगल कया है तो इसमें आदा छोटा चमच इतना जीरा डाल देते हैं। जीरा अच्या से पक जाएगा। और इसका फ्लेवर इस पर बहुत अच्छा आएगा। इसी के साथ मैंने चार-पांच के लिए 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 ये भी इसमें डाल देते हैं। आप लसुन नहीं खाते हैं तो इसकी कर सकते हैं। इसकी जगाए पर आप थोड़ी सी हिंग भी डाल सकते हैं। हिंग डाले तो आप बहुत ही थोड़ी डाले एक पिंग जितने हिंग डाले हैं। पर यदी आप लसुन खाते हैं तो आप लसं जरूओ डाले इसका टैस्ट इसमें बहुत ही अच्छा हैका नगनाBeST जेए जाएब दिर खिर मंदने क्कालाई लगता झाल गये है। कर दो दोhando कि आम जब ऑने जाना। कि आुखे एक कप जितना गोया यहा क्यूवरी बढाए्डोंक सरे लिए दें, और जाहिते हैं ह हुची को पत्ता गोया यह बज़ी है के सब्चने साहँ में too सब्यों मिन ऊहिए ।に लीगे लाद पर इस तरह से हम बटर में पका लेता है तो इसका स्वाद कई बढ़ जाता है इसे बहुत जादा नहीं पकाएंगे पहले दो मिनिर तक पकाएंगे दो मिर्ची लिए यह बड़ी साइज की सिम्ला मिर्ची थी इसलिए मैं आदी लिए इसको बेना छोटा-छोटा काता है यह इसे के साथ मैंने एक टमट काता हैं अलग अलग क्लर की सब्जे ढालके बनाते हैं इस सूपका कलर भी बहुत अछा लगता है बहुत कल어 फूल बनके त्यार होता है रिए मैंस्टर के आपके पास पोगशा सब्जयों तो वह भी आप डाल स давно जारूबangel sound यह समय डाल देते हैं और कव्रोजन मटर लेते हैं इस समय आपको डालना जिससे दो मिनिट के मटर पंग जाता है तो उसका स्वाद और अच्छा आता है यह फ्रोजन मटर रहे इसलिए बाद मैं लाज सकते हैं अभी इसमें एक टीश्पून जितना नमक डाल तो नमक आप अ जब तक सब्जे उबल रही है तब तक आमने एक मिशिका जार लिया है है इसमें सबसे पहले एक मिर्ची को तोड़ करके डाल देते हैं इसी के साथ मैंने एक ही जद्रक का टुकड़ा लिया है इसको भी इस तरह से रफली काट करके डाल देंगे कि चार कलिया लसुन की लिए है यह बिसमा डाल देते हैं यदि अब लसू नहीं कहते हैं तो स्कीप कर सकते एक मेंझे मीडियम सैज का प्याज लिया जिसको बड़ाब वढ़ा मैसे टाथ लिया है ये 2 अगल यग जहां पानी देंगे ज्यादा पैनी डालने कि जितना यदा ले लेते हैं ये ग्यों को आठा alors किका आठा आठ अपने घर में जो भी आठा खाते इसकाशन कर सकते और सूजी ओज पने हैं उसका फ्वाटर नमक भी बराबर सब्जे के लग जाना चाहिए बहुत ज्यादा तेल नहीं यहीं डालना इसमें इसका छोटा चम्श टील डालना है, अभी जो हमने पीछ करकर रेक्षा है, उसको छान के इसमें डाल देंगे यह ध्रग लशन का पेष्ट है उसको छान करके डालेका पीपी, इसमें कोई बड़ा पीस वगर रहा है तो इसके पीछे बच जाएगा अभी जो पीछे बच गया है इसको हमें वैस्ट ने करना है साइड में जो हमारी सब्जे उबल रही है उसके अंदर डाल देंगे अभी इसका हमें आटा गुंद करके तियार करना है अता हमें बहुत टाइट गुंद करके तियार करना है जितना आप टाइट गुंद सकते हैं उतना टाइट गुंद ले इसलिए पीछने के समय में पानी कम से कम डालना है जो अद्रग लसन मिर्ची जो पीछ के डाला है उसक यहां पर मैना इसने के समय जो दो टेबल इस उन पानी एड किया था उसी से मारा अटा गुंद करके तियार हो गया है यह आपको जरूत लगए ताप थोड़ा पानी इसमें एड कर सकते हैं देख बहुत अच्छे गुंद के त्यार हो गया है थोड़ा सा इसके उपर तील आए हटाए ताइसां अब इसको मगण पार्च में इसके बडा बना लेते हैं अब यह साइड में अमने सब्ज्य उम्ने के रखी ती उसको चेक कर लेते हैं ताप अधिय पारा सब्जों में बहुत अच्छे से उबाल लाने लग गया है सेमें आप बदा देती हूं इस रे तोड़ा छोटे निकलेंगे पर सब भी से अच्छे से बन करके तयार हो जाएगा मैं यहां पर मीडियम वाले कदू का इस्तमाल करूंगे अभी जो अमने लोई बना करके रखी है वो ले लते हैं आज को थोड़ा धीरे कर लेते हैं क्योंकि इसके ओपर हाथ रखेंगे तो हा जब आपके हाथ जल रहे हो इसके लिए मैंने वही परात वापस लेली है आप चाहिए तो परात के अंदर या प्लेट के अंदर कदू कर सकते हैं यह इसली कदू को सजाएगा हाथ का आपको जरूर ध्यान रखना है हाथ के नहीं लगनी चाहिए आप देख पार है हाथ के अब तो प्रशन से हलका सा दवाव लगा रही है और आराम से निकल रहे है इस तरह सम्थोर तुला करके बनाते रहेंगे और सूप में डालते रहेंगे यह मैं आपको याद दिला देती हो का आपको माई रशेपी कासी लग रही है निचे कॉमेंट बॉक्स में लिखके में पानी थोड़ा कम लग रहे है तो पानी को उबाल करके इसमें और डाल सकते हैं अभी ड़कन डगा करके इसे 10 मिन तक हम और पका लेंगे जिसे हमारे आटे के लच्छे अच्छे से पक जाएंगे यहां पर मैं आपको बता देती हूं यह आपको कंदुकस के अंदर से आटे मसीन होती है नहीं है इसलिए मैंने कदुकस से निकालना बताया है यह आपके बच्छों को सूपी नूडल्स खाना पसंद है तो इस तरह की मसीन से आप निकालेंगे तो उनको बहुत ही पसंद आए गए अभी इसको पकाते वे लग दस मिनिट हो गया है इसको खोल करके दे के माध करने के बाद में याफ यह शूख अचा ने कर देते कre정 कि ज्यादा बाइल करने से पनीर क्या चुई और जाता है जो खाने में अच्हाने लगता है तो जो जो कृ indem 말ij take it अभी इसमें थोड़ा साहराधनिया डाल देते हैं इस तरह से हमारे बेहत स्वाधिश्ट और हेल्दी सूप बन करके तियार हो गया है अभी मैं आपको दिखाती हो दिखने में कितना सुंदर लग रहे हैं इसके अंदर आते के लच्छे हो बहुत ही अच्छे लग रहे हैं इ आप भी अपने घर में इसे बना कर जरूर ट्राइ करें फिर मिलेंगे ऐसे ही दूसरे वीडियो में तब तक के लिए बाए एंड टेक केर